Welcome to B N K Justine gaming channel, please subscribe now this channel. And चलिए शुरू करते हैं अब जिसके बारे में आज अपन बात करने जा रहे हैं। Let's start now.
वो अपन ने पढ़ लिया था सम और Any का प्रयोग पढ़ लिया था अपन ने, और अब उसके बाद है जो अपन है जो करेक्ट यूज़ होता है Each and Every का, दो मिनट में आपके हाथ में होने वाला है दोस्तों। कभी भी ना तो ज़िंदगी में गलती करोगे, और गलतियां करते हैं बहुत सारे स्टूडेंट्स। तो देखिए अपन शुरू करते हैं बिना टाइम गवा है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और let's start now. देखिए सम और Any की Each and Every की बात अपन करने वाले हैं। तो ईच और Every दो मिनट बस केवल ध्यान से सुन लेना, और हैं जो स्लाइड में जहाँ जहाँ मार्क करूँ वहाँ वहाँ पर देख लेना। Each and every are similar in meaning, की जो Each and Every होता है are in similar meaning, दोनों ही मीनिंग में सेम होते हैं, अर्थ में सेम होते हैं। But every is stronger word, लेकिन जो Every वर्ड है वो स्ट्रोंगर वर्ड है, मजबूत शब्द है। Then किससे, then किससे, ईच से। ईच से जो Every वर्ड है वो मजबूत है, मतलब ईच कम है और मजबूत और है, उसके बाद है जो Every थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो देखिए it means, इसका मतलब होता है ईच विदाउट एक्सेप्शन, कि ईच जो होता है वो विदाउट एक्सेप्शन होता है दोस्तों, बिना अपवाद के होता है। Each is used in speaking of two or more things, जब ईच का प्रयोग किया जाता है तो इन स्पीकिंग बोलने में जब कोई टू और मोर थिंग्स होती है, दो या फिर ज़्यादा चीज़ें होती है, ठीक है। लेकिन अब देखिए every is used only in speaking of more than two, वो तो मोर देन टू होती है। Every का जब अपन प्रयोग करेंगे तो वो दो से ज़्यादा होती है। तो देखिए अब आगे देखिए, अभी तो ईच डायरेक्ट, अब देखिए मेन मुद्दे की बात आती है वो अब आती है, मैं थोड़ा मार्कर चेंज कर लूँ। Each direct attention to the individual forming by any group, जो ईच जो होता है वो डायरेक्ट अटेंशन करता है कि जो इंडिविजुअल व्यक्तिगत तरीके से वो फोकस करता है। जैसे कि मैंने कहा आ, कि क्लास में प्रत्येक बच्चे को होमवर्क करके लाना है, तो प्रत्येक मतलब एक एक हो गया वहाँ पर, ठीक है। और मैं अगर कह दूँ कि सभी कक्षा सभी कक्षा के विद्यार्थियों को, तो फिर वो वहाँ पर ऑल हो जाएगा, या फिर अपन उसे कह सकते हैं Every वो हो जाएगा। तो आगे देखिए अभी मैं इस स्लाइड में समझाने की बात है वो समझा के ही रहूँगा आपको। तो डायरेक्ट अटेंशन जो करे इंडिविजुअल, किसी में पॉइंट आउट करना है एक प्रकार से, इंग्लिश में पॉइंट आउट या फिर स्पेसिफाइड करना, तो वहाँ पर तो अपन ईच का प्रयोग करेंगे दोस्तों। फॉर्मिंग Any ग्रुप, कोई सा भी ग्रुप को अपन फॉर्मिंग होता है एक प्रकार से, कोई सा भी ग्रुप को फॉर्मिंग करेंगे जब अपन, तो या फिर इंडिविजुअली अपन है उसको डायरेक्ट अटेंशन करेंगे तो वहाँ पर अपन ईच का प्रयोग करेंगे। Every to the total group, और Every का जब अपन प्रयोग करेंगे तो वहाँ पर वो टोटल ग्रुप से होगा, ना कि इंडिविजुअल होगा, ठीक है।
अब देखिए each is used only when each is used only when the number in the group is limited. जब ईच का प्रयोग जब किया जाता है, मेन जो मुद्दे की बात है वो अब आए, अब आइए कि जो each is used only when the number in the group is limited. जब ग्रुप का नंबर बिल्कुल अगर लिमिटेड है, बिल्कुल सीमित सीमित है, ठीक है, तो वहाँ पर अपन जो प्रयोग करेंगे वो ईच का प्रयोग करेंगे। एंड इनडेफिनेट और लिमिटेड एंड डेफिनेट होना चाहिए, ठीक है, लिमिटेड और डेफिनेट नंबर होना चाहिए, जैसे कि seven eight nine twenty twenty five thirty seven ऐसे कुछ होना चाहिए। लेकिन Every जब अपन प्रयोग करते हैं तो वो इनडेफिनेट नंबर के लिए अपन यहाँ पर प्रयोग करते हैं। जैसे Every, अब Every यहाँ पर देखिए, Every एग्जाम्पल नंबर पहला कि Every सीट वाज टेकन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कोई सा भी इंडेफिनेट नंबर, यहाँ पर सारा का सारा इंडेफिनेट नंबर दिया हुआ है, ठीक है, सीधी सी बात है, वहाँ पर twenty six seat seven seat ऐसे नहीं बताया है, तो यहाँ पर जो है जो Every का प्रयोग करेंगे। फाइव बॉयज़, अब मैंने बिल्कुल इंडिकेट कर दिया कि five boys were seated on each seat. अब यहाँ पर लिमिटेड और डेफिनेट को, लिमिटेड और डेफिनेट को यहाँ पर दर्शाया गया है कि पांच लड़के were seated on each bench, ठीक है। Every वन, अब यहाँ पर वन ऑफ दीज, इनमें से कोई, ठीक है, इनमें से कोई, ना कि, ना कि ये लिमिट और डेफिनेट बता रहा है, ये इनडेफिनेट बता रहा है कि one of these chairs is broken, इनमें से कोई एक चेयर है जो टूटी हुई है। Every, अब तो यहाँ सीधी सी बात है, Every का प्रयोग करेंगे, every one of these chair is broken. Leap year fall in every fourth year, he came to see us every three days, every three days. अब यहाँ पर देखिए थ्री डेज, बट कौन से three days, once in every period of three days, ठीक है, वंस इन Every, एक बार में जो पीरियड में थ्री डेज आते हैं वो है, उसके बारे में बताया है। It rained every day during my holidays. अब हॉलीडेज में कोई लिमिट तो है नहीं, डेफिनेट तो है नहीं। I was away ten days, I was away ten days and it rained each day. अब यहाँ पर डेफिनेट नंबर बता दिया हमें टेन के बारे में कि जो टेन डेज है वहाँ पर क्या है ईच डे, तो यहाँ पर ईच आ जाएगा कि दस हो तो कि दस दिन जब भी I was away ten days में दस दिन दूर, दस दिन से ही मतलब दूर था कि and it rained as day कि वो बारिश जो है वो आ रही है लगातार दस दिन से, तो यहाँ पर ईच डे आया आया है दोस्तों। आ, सो आ, अच्छा लगा हो तो आ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Each and Every का अपन ने सबको कंप्लीट पढ़ चुके हैं, Each and Every में अब बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। Each and Every का जो कंक्लूजन है, निष्कर्ष है, निचोड़ निचोड़ है, वो है कि लिमिटेड एंड डेफिनेट नंबर अगर हैं ग्रुप के, ठीक है, तो वहाँ पर अपन ईच का प्रयोग करेंगे, जबकि है अगर नंबर अपने इनडेफिनेट है तो वहाँ पर अपन Every का प्रयोग करेंगे दोस्तों। So thank you thank you so much. अब अपन नेक्स्ट में स्टडी करने वाले हैं little a little the little के बारे में, uh, या फिर few few a few the few के बारे में।